गोवा के इस बीच पर पबलिक क्या देखने आती है आपने बहुत कुछ सुना होगा और गोवा के बहुत सारे बीचों के नाम सुना होगा लेकिन आज मैं जिस बीच की बारे मताने वाला हूँ उस बीच पर पबलिक क्या देखने आती है तो आज मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ पहले तो घुसते ही लेफ्ट साइड ये इंटरेंस है और यही पर लेफ्ट साइड मैं आपको कैमरा करके दिखाता हूँ यहाँ पर टॉट आइस रखे जाते हैं गोवर्मेंट की तरफ से जहाँ पर आप देख सकते हैं बारकेडिंग की हुई है तो पहला चीज ये देखने आते हैं और दूसरी चीज मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर लोग रसियन और भारत के भी आईपी लोगों को देखने आते हैं और साथ ही साथ कुछ और महत्वोर्ड चीचे हैं उनके वारे मेरी बताता हूँ लेकिन आप लोग बीडियो में बने रहो और बीडियो को लास्त तक जरूर देखना क्योंकि इस बीडियो में आपको बहुत सारी जांकारी मिलने वाली है तो अभी मैं हूँ नौर्थ कुवा के एक बहुत ही फेमस बीच या फिर ये कह सकते हैं इडिन बीच आफ गोवा जो कि अभी तक मैक्सिमम इंडियन लोगों को पता ही नहीं है या फिर ये कह सकते हैं अनेक्स्प्लोर्ड बीच आफ गोवा क्योंकि इंडियन लोगों को पता भी नहीं है आते भी नहीं है और जो इंडियन्स आते हैं वो मज़ा लेकि यहां से जाते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहां का माहौल इस बीच पर बिदेशी लड़किया बिदेशी लड़के और भारत के भी आईपी लोग आते हैं क्योंकि इस बीच का सेंड बिल्कुल लेवल है आप देख सकते हैं सेंड ऐसे चिपका हुआ है जैसे रोड बना दी गई हो यह नेचुरल सेंड रोड है गोवा की तो इस बीच पर वाकिंग करना रनिंग करना एक्टिविटी करना बहुत ही मज़ा आता है और बिदेशी कि आस्ओं बीच के पास है और इसके पासी भूत अच्छे नाइ breast 1995 इथा और इस्टे करने के लिए भूत अच्छे-ची सब्दी जगएं तो अगर आप जानना चाहते हैं सब्रगएं इस्टे करने के लिए तो उसके लिए मैं सेप्रेट बीडियो बना दूंगा City आजस का वीडियो है ये डिपेंड है पूरा किस पर इस बीच पर क्या-क्या देखता है और क्या-क्या देखने लोग आते हैं अब अगर आप भी जानना चाहते हैं और देखना चाहते हैं फेमस प्रेशेज आफ नौर्थ गोबा क्योंकि यह बीच भी नौर्थ गोबा में है बीचेज आफ गोवा नौर्थ गोवा बेस्ट बीचेज नौर्थ गोवा फिमस बीचेज बेस्ट बीची नौर्थ गोवा तो मेरे साब से यही है और आप लोग एक बार इस बीच पर जरूर विजिट करना है